लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा डेबिट कार्ड बताने वाला हूं, यानी आप उसे डेबिट कार्ड कह सकते हो, लेकिन आपको एक कार्ड मिलेगा जो paytm के द्वारा लॉन्च किया गया है, जिसे जिसे वॉलेट कार्ड भी कहा जा रहा है।
ये वॉलेट कार्ड।
किस प्रकार एक्टिव करना है पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए।
तो सबसे पहले आपको paytm एप्लीकेशन ओपन कर लेना, Paytm wallet पे क्लिक करना, आपको इस प्रकार का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। Paytm wallet transit card, ये एक ऐसा कार्ड है जिसको paytm ने बनाया है। इसके बहुत सारे फायदे हैं। इसको आप ऑनलाइन पे कर सकते हो, इसे शॉप पर पे कर सकते हो। लेकिन सबसे बड़ा फीचर है मेट्रो या बस का आपको अलग से कार्ड बनाने की जरूरत नहीं है, आपको इसको मेट्रो कार्ड की तरह भी यूज कर सकते हो। एक्टिव करने के लिए एक्टिव पे क्लिक करेंगे, चार डिजिट का पासकोड डालेंगे। अब हमारा कार्ड एक्टिव हो चुका है, मैसेज भी आ चुका है, बधाई हो। अब नीचे पेमेंट सेटिंग दी गई है, एक्टिव नाउ पर क्लिक करेंगे, एक्टिव हो चुका है। अब इस कार्ड में आपको तीन चार ऑप्शन मिलेंगे। मैनेज कार्ड का करने के लिए आपको पासकोड डालना है। यहाँ पे अपने कार्ड की लिमिट सेट कर सकते हो। यहाँ पे कितनी आपको इस कार्ड की लिमिट चाहिए, पाँच हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, कितने रुपए की लिमिट सेट कर सकते हो, लेकिन अधिकतम लिमिट लाख रुपए की है। उसके बाद में ऑप्शन आता है आपके सामने इस कार्ड के बेनिफिट। तो बेनिफिट की बात करें तो इसको ऑनलाइन ऑफलाइन यूज कर सकते हैं, मेट्रो कार्ड के रूप में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। इस कार्ड में हमें यहाँ पे कार्ड नंबर दिखाई गई है, जिसका कार्ड पूरा नंबर और सीवीवी देखना है तो क्लिक करके पासकोड डालना होगा। अब यहाँ पे सीवीवी और एक्सपायरी डेट भी हमारे सामने आ गई है। इस प्रकार आप इस कार्ड को जनरेट कर सकते हो और इस कार्ड का उपयोग आप आसानी से कर सकते हो। इसका physical जो कार्ड है वो भी कमिंग सून चल रहा है, मतलब जल्दी इसका ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, यदि चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।